हेलो स्टूडेंट्स, हम यहाँ डिस्कस करेंगे Credit Rating के बारे में। सो, देखिए Credit Rating क्या हो गई, क्रेडिट को रेट करना है ना। उधार जो होता है, जो क्रेडिट होता है, जो लोन होते हैं, जो डेप्ट होते हैं, उनको रेट करना Credit Rating हो गई। अब एक न, अगर ऐसे आपको Credit Rating नहीं क्लियर हो तो एक नॉर्मली आप देखिए, आप कुछ कहीं भी रेस्टोरेंट में जाते हैं, कहीं खाते हैं, तो आप उसको रेट करते हैं कि अगर बहुत अच्छा है तो आप उसको फाइव में से फाइव स्टार दे देंगे, उसको अच्छा रेट देंगे, ख़राब है तो उसे कम रेटिंग देंगे। इसी तरह मूवीज़ आप देखते हैं तो मूवी को रेट करते हैं आप। तो बेसिकली क्या होता है, आप जो भी चीज़ों में इन्वॉल्व होते हैं उनको रेट देते हैं और उसी रेट के बेसिस पे आप एनालिसिस कर लेते हैं कि ये अच्छी है या नहीं। लाइक मूवी है, मूवी को कितनी रेटिंग मिली उसके बेसिस पे आप एनालिसिस करते हैं कि हाँ मूवी देखनी चाहिए या नहीं देखनी चाहिए। इसी तरीके से Credit Rating भी होती है, मतलब जो उधार या जो डेप्ट दिए जा रहे हैं या जो डेप्ट ले रहे हैं या जो डेप्ट इशू करते हैं, डेप्ट इंस्ट्रूमेंट को इशू करते हैं, इन लोगों को रेट किया जाता है, इन चीज़ों को रेट किया जाता है जिससे ये पता चल सके कि ये अच्छा है या बुरा है। सो Credit Rating क्या होता है, एक मेजरमेंट होता है। ये क्या होता है, इसमें मेजरमेंट करते हैं पर्सन को या बिजनेस एंटिटीज़ को। क्या मेज़र करते हैं कि उनकी पेमेंट की एबिलिटी कैसी है, वो अगर लोन लेंगे तो उसको किस हिसाब से वो पे कर पाते हैं, उनकी फाइनेंशियल ऑब्लिगेशन को पे करने की जो एबिलिटी है उसको हम मेज़र करते हैं। और ये सब कई बातों पर डिपेंड करता है, लाइक उनकी इनकम कैसी है, उन्होंने पास्ट में जो लोन ले रखा है उसको कैसे रीपे किया है। तो ऐसे फैक्टर्स के बेसिस पे उनको हम क्या करते हैं, इवैल्यूएट करते हैं, उनको मेज़र करते हैं उन बिजनेस आप एंटिटीज़ को या फिर किसी इंडिविजुअल को, और उनको क्या करते हैं, रेट देते हैं। सो, ये क्या करता है, इवैल्यूएट करता है इंडिविजुअल या कंपनीज़ की क्रेडिबिलिटी को। और क्रेडिटेबिलिटी क्या हो जाती है, मतलब क्रेडिट वर्दीनेस, कि आप कितने रिलायबल पर्सन है, है ना। हम कहते हैं ये ट्रस्टवर्दी पर्सन है, मतलब बहुत रिलायबल है। इसीलिए इसी तरीके से अगर कोई पर्सन है जो डेप्ट वगैरह के केस में है तो उनकी हम क्रेडिट वर्दीनेस चेक करते हैं कि मतलब अगर ये लोग लोन लेते हैं तो ये अच्छे से लोन को रीपे कर देते हैं, है ना। अगर इन्होंने किसी का किसी से लोन ले रखा तो उसका टाइमली इंटरेस्ट और ये प्रिंसिपल अमाउंट पे कर रहे हैं तो ये क्रेडिटेबल है, मतलब अच्छे हैं। तो इसको हम क्या करते हैं, इसको इवैल्यूएट करते हैं कि ये हैं या नहीं है। तो इन रेटिंग के थ्रू हम इसको इवैल्यूएट कर पाते हैं। तो Credit Rating क्या करता है, इन्फॉर्म करता है लेंडर्स को या फिर इन्वेस्टर्स को कि वेदर द इंडिविजुअल और companies will be able to pay back the loan. तो अगर जैसे अगर Credit Rating मिली होती है तो हम जो ये लेंडर्स होते हैं, जो लोग लोन दे रहे हैं या जो इन्वेस्टर्स हैं जो पैसे इन्वेस्ट कर रहे होते हैं, इन लोगों के लिए बहुत बेनिफिट हो जाता है, क्योंकि ये क्या कर पाते हैं, इस बेसिस पे ये एनालिसिस कर पाते हैं कि जिसको वो लोन देने जा रहे हैं या जिस कंपनीज़ में वो इन्वेस्ट करने जा रहे हैं, क्या वो कंपनीज इस इस काबिल है कि उनका पेमेंट कर सके, उनका जो वो जो लोन ले रही है उनको रिपे कर पाएगी या इंडिविजुअल जो लोन लेता है वो रिपे कर पाएगा। तो इसको क्या करते हैं, इसको वो इवेलुएट कर पाते, इसको समझ पाते। तो रेटिंग्स इनको इन्फॉर्म करती है लेंडर्स को और इन्वेस्टर्स को, और ये डिसीज़न लेने में हेल्प करती है कि भाई यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, इनको लोन देना चाहिए या नहीं देना चाहिए, ठीक है। तो अगर पुअर Credit Rating है तो वो क्या इंडिकेट करती है, वो इंडिकेट करती है कि यहाँ पे रिस्क ज़्यादा है। किस चीज़ का रिस्क है कि ये लोन डिफ़ॉल्ट कर जाए, मतलब इसका पेमेंट ना हो। अगर इंटरेस्ट रेट क्या हो जाए, इसकी वजह से क्या हो जाता है, अगर ऐसा रिस्क ज़्यादा है तो जनरली क्या होगा, इस तरह के लोन में इंटरेस्ट रेट को बढ़ा दिया जाएगा। जैसे मुझे पता है कि आप लोन लेने आए हैं और आपकी क्रेडिट वर्दीनेस अच्छी नहीं है, है ना, आपको अच्छी रेटिंग नहीं मिली हुई है, तो उस केस में हम क्या करेंगे, आपको जो लोन देंगे उसका इंटरेस्ट रेट बढ़ा देंगे। क्यों? क्योंकि रिस्क ज़्यादा है आपके केस में, तो जितना भी इंटरेस्ट आप दे पाएँ उससे मेरा कुछ ना कुछ पोर्शन कवर होता जाए, तो इंटरेस्ट रेट वहाँ पर हाई हो जाता है। तो ये जो Credit Rating होती हैं अगर ख़राब मिली हुई होती है तो इससे पता चलता है कि ये पर्टिकुलर इंस्ट्रूमेंट, financial इंस्ट्रूमेंट्स या ये पर्टिकुलर पर्सन बहुत ज़्यादा रिस्की है, इसके डिफ़ॉल्ट करने की चांसेस ज़्यादा है और इन सब सिचुएशंस में इंटरेस्ट रेट को बढ़ा दिया जाता है, ठीक है। तो ये हो गया Credit Rating, ठीक है। Credit Rating मतलब आप रेट कर रहे हो, किसको, क्रेडिट को रेट कर रहे हो, लोन को रेट कर रहे हो, मतलब उस पर्सन को या उस बिजनेस एंटिटी को रेट कर रहे हो। एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, चूँकि बात क्रेडिट की कही जा रही है तो हमेशा डेप्ट की बात होगी, है ना। तो अगर कंपनी होगा तो कंपनी जो डेप्ट इंस्ट्रूमेंट या जो बॉन्ड इशू करती है ना उसको रेट किया जाएगा, लेकिन इक्विटी शेयर्स को, है ना, या कैपिटल को रेट कभी नहीं किया जाएगा, क्योंकि ये क्रेडिट है और कैपिटल और इक्विटी तो ओनर हो गए ना, ओनर की कैपिटल हो गई, उसका खुद का हो गया, वो किसी को रिपे तो करना नहीं है, तो उसको क्यों रेट किया जाएगा। जो चीज़ दूसरे को देना, जिस जो चीज़ ऑब्लिगेशन होती है ना उसको रेट किया जाएगा, क्योंकि ये क्रेडिट है, क्रेडिट को रेट करना। क्लियर है? तो ये बात ध्यान रखिएगा आप। अब हम नेक्स्ट क्या देखते हैं कि ये जो रेटिंग्स होती है वो कैसी होती हैं। तो बेसिकली जो रेटिंग मिलती है ना वो अल्फ़ाबेटिकल या अल्फ़ा न्यूमेरिकल सिंबल्स में होती हैं, जैसे triple A, P one, P two, है ना, या आपका ए ए या एल ए ए, इस तरह से मतलब ये अल्फ़ाबेटिकल या अल्फ़ा न्यूमेरिकल सिंबल्स में आपको इन्फॉर्म करती हैं। तो आपको पता होना चाहिए कि इस जैसे ट्रिपल ए है तो इसका मतलब क्या हुआ। अगर किसी इंस्ट्रूमेंट को मान लीजिए कि कोई डेप्ट इंस्ट्रूमेंट है, किसी कंपनी का कोई डिवेंचर है और उस कंपनी के डिवेंचर्स को मिला है ट्रिपल ए, तो इसका मतलब क्या हुआ, ये रेट उसको मिला हुआ है। तो ये रे, जो रेटिंग मिलती है वो इसी तरीके से मिलती है। जैसे आप एक नॉर्मल लाइफ में स्टार में रेटिंग करते हैं ना, फाइव स्टार मिला है, थ्री स्टार मिला है, फोर स्टार मिला है, और उसके बेसिस पे आप उसको इंटरप्रेट करते हैं उस कि फाइव स्टार तो बहुत ही अच्छी है, फोर स्टार है तो थोड़ी कम है, थ्री स्टार तो ठीक है एवरेज है, टू या वन है तो फिर बेकार है वो। तो आपने क्या किया, उसका इंटरप्रिटेशन किया कि कितने स्टार है तो उसका क्या मतलब निकला। इसी तरीके से ये जो रेटिंग मिलती है वो एक सिम्बल्स में मिलती है, तो ये सिम्बल्स को इंटरप्रेट किया जाता है कि ये कैसा है आपका। अगर ट्रिपल ए मिला है तो मतलब बहुत सेफ है, बहुत अच्छा है, हाईएस्ट सेफ्टी है इसमें, मतलब रिस्क कोई चांस ही नहीं है, ये डिवेंचर्स का पेमेंट मिल ही जाता है। अगर आप इस कंपनी में इन्वेस्ट करके डिवेंचर खरीदेंगे तो आपको कंपनी रिपे कर ही देगी, मैच्योरिटी पे रिपेमेंट मिल जाएगा, बहुत अच्छा है, बहुत सेफ है। तो मतलब ये रेटिंग से आपको इंटरप्रिटेशन करना होता है। और ये रेटिंग्स कैसे मिलती हैं, अल्फ़ाबेटिकल या अल्फ़ा न्यूमेरिकल सिम्बल्स में होती हैं।
तो ये फैसिलिटेट्स करती है इन्वेस्टर्स को कि डिफ्रेंशिएट कर पाएँ डिफरेंट इंस्ट्रूमेंट्स को। तो मतलब जो जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं उनको आप डिफ्रेंशिएट कर पाए कि कौन सा रिस्की है, कौन सा मॉडरेट रिस्की है, कौन सा एवरेज रिस्की है, कौन बहुत सेफ़ है, कौन कम सेफ़ है। इस जो भी उनकी क्वालिटी है, क्रेडिट क्वालिटी है, उसको आप उस इंस्ट्रूमेंट्स को देखते हुए उस रेट के बेसिस पे आप उसको इवेलुएट कर पाएंगे, उसको डिफ्रेंशिएट कर पाएंगे। अब दो चार इंस्ट्रूमेंट्स है, ए बी सी तीन कंपनियाँ हैं, जैसे मान लीजिए ऐसे समझिए रिलायंस का, रिलायंस के इंस्ट्रूमेंट्स है, टाटा की क-, हैं, और इसी तरीके से आपका अलग-अलग महिंद्रा के हैं, तो सभी के डिवेंचर्स हैं, तो सभी के डिवेंचर्स हैं, तो अब तीनों कंपनियां देखने में तो अच्छी हैं। अब सभी के डिवेंचर्स को रेटिंग एजेंसीज़ ने क्या रेट दिया है, अब उस रेट को जब आप देखेंगे तो आपके लिए ईजी हो जाएगा डिफ्रेंशिएट कर पाना कि कौन से किसके डिवेंचर्स अच्छे हैं, किसके डेप्ट इंस्ट्रूमेंट्स अच्छे हैं, हमको कहाँ इन्वेस्ट करना चाहिए, किसके डिवेंचर खरीदने चाहिए, है ना। तो ये क्या करता है, ये आपको इन्वेस्टर्स को बहुत, अ, फैसिलिटी प्रोवाइड करता है, बहुत उनके लिए ईजी हो जाता है इस रेटिंग के बेसिस पर डिसीजन ले पाना। तो Credit Rating जो होती है ना वो दो तरीके से होती है। कैसे होती है? Internal या फिर एक्सटर्नल। Internal Credit Rating या फिर External Credit Rating. तो हम एक एक करके समझते हैं। पहली चीज़ देखिए, समझिएगा, इंडिविजुअल को Credit Rating होती है, कंपनीज को Credit Rating होती है। कंपनीज़ को होने का मतलब क्या हुआ? कंपनीज़ को होने का मतलब उनके जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं, डेप्ट इंस्ट्रूमेंट्स हैं, उनकी रेटिंग, मतलब उनके डिबेंचर्स की, उनके बॉन्ड्स की, इन सब की होना। या गवर्नमेंट जैसे कमर्शियल पेपर्स हो गए, शॉर्ट टर्म इंस्ट्रूमेंट्स हो गए, उनकी रेटिंग होना, है ना। और अगर इंडिविजुअल की कहते हैं तो इंडिविजुअल जब बैंक से लोन लेता है तो उसकी रेटिंग भी कहते हैं, इसके लिए हम सिबिल स्कोर वगैरह चेक करते हैं। तो बेसिकली इस तरीके से हम रेट करते हैं। तो अब Internal Credit Rating क्या होता है ये समझते हैं। तो ये done by the institution internally by the staff of bank या रिस्क मैनेजमेंट डिपार्टमेंट। तो यहाँ पे क्या होता है कि जैसे मान लीजिए कि ये बैंक है, कोई भी बैंक मान लेते हैं, तो मान लीजिए एक्सिस बैंक है, तो एक्सिस बैंक अपने यहाँ खुद ही रेट करवा रही है, अपने इंस्ट्रूमेंट्स को, अपने बॉरोवर्स को खुद ही रेट कर रही है। तो इंटरनली उनके स्टाफ के थ्रू, उनके रिस्क मैनेजमेंट डिपार्टमेंट के थ्रू उसको रेट किया जाता है, तो उसको कहते हैं Internal Credit Rating. कंपनी अपने यहाँ ही रेट करवा ले रही है, किसी बाहर से रेटिंग नहीं करवा रही है, खुद ही रेट कर रही है, खुद ही रेट दे रही है कि ये अच्छे हैं, ये कम अच्छे हैं, तो उनको रेटिंग कर रही है, ठीक है। तो अगर एडवांस लेवल पे आपको करना होता है तो उस वक्त क्या होता है, बेसल टू की जो गाइडलाइंस होती हैं उनको आपको फॉलो करना पड़ता है। तो Basel two guidelines to be followed for internal credit risk rating to be done for done of borrower for moving towards the advance approach. तो इंटरनली आप कर रहे हैं, ठीक है, पर सम केसेस में क्या होता है कि आपको बेसल टू की जो गाइडलाइंस हैं उसके अकॉर्डिंग आपको क्या करना होता है, उनको रेट करना पड़ता है, ठीक है। तो ये क्या होता है, अगर आप इंटरनली रेट कर रहे होते हैं तो उस वक्त आपको ये ध्यान देना होता है। अब इंटरनली रेट करने का मतलब आप उनकी क्रेडिट वर्दी देख रहे हैं कि मेरे बॉरोवर्स कैसे हैं और उसके बेसिस पे उनको रेट देते हैं। अच्छे बॉरोवर्स को अलग रेट दे रहे हैं, कम अच्छे बॉरोवर्स को कम रेट दे रहे हैं, मतलब उनकी रिपेइंग कैपेसिटी के बेसिस पे आप उनको रेट कर रहे हो। तो अगर आप उन पर और चीज़ों को ध्यान देते हो तो उस वक्त कुछ कंडीशंस ऐसी आती हैं जब आपको बेसल टू की गाइडलाइंस के हिसाब से जो Internal, Internal रिस्क अप्रोच होता है ना, तो उनके बेसिस पे आपको उनको रेट करना पड़ता है, राइट। तो यहाँ पे क्या होता है, सभी तरीके से बॉरोवर्स को कवर किया जाता है। एंड अगर Internal Credit Rating हो रही है तो किसको रेट कर रही है कंपनी या किसको रेट कर रही है बैंक्स, तो सभी आ जाते हैं उसके अंदर। जैसे कि रिटेल है, कोई एसएमई सेक्टर है, मिड कॉर्पोरेट है, कॉर्पोरेट है, एग्रीकल्चर है, कोई भी सेक्टर, सभी सभी जो भी जिन्होंने भी लिया हुआ है लोन उनको वो कवर करती है। तो बैंक पॉलिसी के हिसाब से वेरी करता है, कुछ बैंक्स में अलग होता है, कुछ बैंक्स में अलग होता है। तो वो वो मेंशन होता है कि हम किस तरह के बॉरोवर्स को खुद ही रेट करेंगे, किस तरह के बॉरोवर्स के लिए अलग एक्सटर्नल रेटिंग करवाएंगे, वो सब चीज़ें बैंक पॉलिसीज़ में मेंशन होती हैं। अब हम बात करते हैं External Credit Rating की। तो External Credit Rating किसके थ्रू किया जाता है? एक्सटर्नल एजेंसीज़ के थ्रू किया जाता है। और हर एक्सटर्नल एजेंसीज़ में उनके प्रोफेशनल्स एनालिस्ट होते हैं, वो रेट करते हैं। इन्हीं को हम बोलते हैं Credit Rating एजेंसीज़, ठीक है। तो Credit Rating एजेंसीज़ क्या हैं, जो पर्टिकुलरली इसीलिए बनाई गई हैं, ये एजेंसीज सिर्फ इसीलिए बनाई गई हैं कि ये इवैल्यूएट करें चीज़ों को, समझें और रेट करें। तो लोग, बट ऑब्वियस सी बात है, मैं अपने ही सामान को अच्छा बुरा कहूँ, बाहर वाले उस पर कम ट्रस्ट करेंगे, लेकिन कोई बाहर का इंसान कहता है कि हाँ ये अच्छा है ये बुरा है, तो उस पर ट्रस्ट ज़्यादा होता है। तो इसीलिए एक्सटर्नल एजेंसीज़ को फ्रेम किया जाता है कि वो अनबायस्ड होके, वो बायस नहीं होंगी। आप इंटरनली करोगे तो बायस हो जाओगे, पर अगर एक्सटर्नल करेंगे, एक एजेंसी जो इसी के लिए फ्रेम की गई है, तो वो बायस नहीं होगी, वो अनबायस तरीके से सभी कंपनीज़ के इंस्ट्रूमेंट्स को रेट करेगी, है ना। तो जब एक्सटर्नल एजेंसी जो इसी के लिए बनाई गई हैं, उनके प्रोफेशनल्स जब उसको रेट करते हैं तो हम कहते हैं कि External Credit Rating हो रही है, और इन्हीं को कहते हैं Credit Rating एजेंसीज कहते हैं। तो mainly done for companies that had publicly traded डेप्ट। तो इस तरह की जो Credit Rating होती है वो बेसिकली किन की की जाती है, उन कंपनीज़ की की जाती है जो पब्लिक में ट्रेड कर रहे होते हैं, मतलब जो पब्लिक में अपने डेप्ट वगैरह को इशू करते हैं, बॉन्ड को इशू करते हैं, कमर्शियल पेपर्स को इशू करते हैं, लॉन्ग टर्म या शॉर्ट टर्म इंस्ट्रूमेंट्स को मार्केट में इशू कर रहे होते हैं ना, उनके लिए बेसिकली ये रेटिंग एजेंसीज रेट करती हैं। तो agencies predict the default probabilities and estimate the credit qualities for all डेप्ट इशूअर्स। तो ये जो कंपनीज डेप्ट इशू कर रही हैं, तो एजेंसीज इन कंपनीज को, इन कंपनीज के लिए रेटिंग देती है कि इनकी डिफ़ॉल्ट करने की प्रोबेबिलिटीज़ क्या है, चांसेस क्या है, उसके बेसिस पे इनको रेट किया जाता है। इनकी क्रेडिट क्वालिटीज़ क्या है। जैसे देखिए, समझिएगा, क्योंकि अगर आप कॉमर्स बैकग्राउंड से हैं तो इस चीज़ को समझ सकते हैं कि अगर आप खड़े हैं और आप कहते हैं कि आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं मेरी कंपनी में, तो बेसिकली आप इन्वेस्टमेंट मेरी कंपनी में कर रहे हैं तो आप अपने पैसे उठा के मुझे दे रहे हैं और मैं वो पैसे ले रही हूँ, बोरो कर रही हूँ। मैं कंपनी हूँ तो मैं वो पैसे बोरो कर रही हूँ। आपके लिए तो इन्वेस्टमेंट हो गई, पर मेरे लिए वो बोरोइंग हो गई, मैं लोन ले ली वो, है ना। तो क्या होता है, इन्वेस्टर कहते हैं कि मैंने इन्वेस्टमेंट कर दी। अब इन्वेस्टमेंट के नाम पे उसने बॉन्ड ख़रीदा, या शेयर्स खरीदे या डिवेंचर्स खरीदा, उसका अपना परसेप्शन होता है। लेकिन बेसिकली कंपनी ने तो पैसे बोरो कर लिए ना उस पब्लिक से, और उनकी लाइबिलिटी बन गई, उनकी ऑब्लिगेशन बन गई कि वो उसको रिपे कर रहे हैं टाइमली। जैसा भी सिनेरियो, अगर बॉन्ड है दो साल का, एक साल का, जैसा भी बॉन्ड है, तो पर्टिकुलर उस टाइम पीरियड के बाद उनको वो रिपे करना है। डिवेंचर है दो साल का, तो दो साल के बाद उनको रिपे करना है, तो मतलब वो बोरो कर रहे हैं। तो ये जो रेटिंग एजेंसीज़ हैं ना, वो इन कंपनीज़ को रेट करती हैं कि आप अगर इस तरह के इंस्ट्रूमेंट्स इशू करते हैं तो आपकी कैपेसिटी कैसी है, आप इनको किस तरह से पेमेंट करते हैं, क्या आपका ऐसा रिकॉर्ड है कि आप अच्छे से रिपे कर पाते हैं, जो भी बॉन्ड वगैरह है उनको टाइमली रिपे करते हैं, विद इंटरेस्ट रिपे करते हैं। तो ये सब चीज़ों को देखते हुए वो आपको रेट करती हैं। इनकी रेटिंग का मतलब यही होता है कि वो प्रोडिक्शन कर देती हैं कि आप कितने सेफ़ हैं, ये कंपनी कितनी सेफ़ है, इनके डिफ़ॉल्ट करने की प्रोबेबिलिटीज़ क्या है, चांसेस क्या है कि ये आपके पैसे को रिपे नहीं कर पाएंगे। आप इन्वेस्टर है, जैसे देखा होगा, कई बार सुना होगा कि पैसे डूब गए, हमने इन्वेस्ट किया था पैसे डूब गए। क्यों? क्योंकि कंपनी शायद उतनी ट्रस्टेबल नहीं थी। पर अगर आपने उनकी रेटिंग एजेंसीज़ को रेटिंग चेक की होती तो आप ये समझ पाते कि मेरे पैसे डूबे या नहीं डूबेंगे। अगर अच्छी रेटिंग इस कंपनी को मिला है, इसका मतलब ये कंपनी अच्छी है, ये अगर यहाँ इन्वेस्टमेंट करेंगे तो पैसे मिल ही जाएंगे मेरे वापस, सेफ है, सिक्योर है। इन सब के बेसिस पे रेटिंग होती है। क्लियर है? तो ये रेटिंग क्या करती है, प्रेडिक्ट करती है कि डिफ़ॉल्ट करने की क्या चांसेस हैं। तो कुछ Credit Rating एजेंसीज़ हैं जो अप्रूव्ड हैं इंडिया में, लाइक क्रिसिल है, आईसीआरए है, केयर है, फिच है, इसके अलावा भी ओनिक्रा है, बी डब्ल्यू आर है, बहुत सारी Credit Rating एजेंसीज़ हैं इंडिया में जो वर्क कर रही हैं। ठीक है, वो इंडिया में जितने भी कंपनीज़ वगैरह, जितने भी इंस्ट्रूमेंट्स वगैरह उनको रेट करती हैं। लाइक क्रिसिल वगैरह है तो उनका फुल फॉर्म भी होता है, जैसे credit rating information services of India limited, है ना। आईसीआरए क्या है, investment information and credit rating agencies of India. CARE क्या है, credit analysis and research limited, है ना। ये सारे फुल फॉर्म है, ये सब आपको याद होने चाहिए। तो ये सारी एजेंसीज अलग अलग एजेंसीज़ हैं, अलग अलग एजेंसीज़ का जैसे होती है ना, आप कुछ कहेंगे, आप कुछ कहेंगे। अगर चार लोगों को, चार प्रोफेशनल्स को मैंने किसी चीज़ के लिए बिठाया तो चार प्रोफेशनल्स अपने अपने व्यू पॉइंट देंगे, हर हर एक का अपना कहने का तरीका अलग होगा। ऐसे ही समझिए जैसे आप मूवीज़ को रेट करते हैं तो हर पर्सन अपने हिसाब से रेट करता है, तो हर का कैटेगरी अलग अलग होगी रेट करने की, हर के रेट बताने का तरीका सिंबल अलग अलग होगा। इसी तरह ये सारी एजेंसीज़ हैं, हर एजेंसीज़ अलग तरीके से रेट करेंगी, हर एजेंसीज़ का सिंबल अलग अलग होगा। क्लियर है? तो ये जब आप उन एजेंसीज़ के बारे में पढ़ेंगे तो आपको याद होगा, समझ में आ जाएगा कि वो कैसे रेट करती हैं। लेकिन अगर ग्लोबली हम बात करें तो ग्लोबल जो रेटिंग मिलती है वो मूडीज़ और एस एन पी वगैरह की होती है, स्टैंडर्ड एंड पुअर्स वगैरह की। तो मूडीज़ वगैरह बहुत फेमस है, ये ग्लोबली रेटिंग करते हैं और इनकी रेटिंग को बहुत इंपॉर्टेंस दी जाती है ग्लोबल लेवल पे। ठीक है कि मूडीज़ की रेटिंग ऐसी है इसके लिए, एस एन पी की रेटिंग ऐसी है, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है क्योंकि ये ग्लोबल लेवल पर रेटिंग करती हैं। तो अगर मैं आपको थोड़ा सा आइडिया दे दूँ, जैसे मान लीजिए कि मैं बात कर रही हूँ क्रिसिल की, है ना, क्योंकि हम बहुत ज़्यादा चीज़ें तो यहाँ पे कवर नहीं कर पाएंगे, पर थोड़ी सी अगर हम आपको बता देते हैं, जैसे मान लीजिए क्रिसिल है, तो क्रिसिल क्या कर रहा है, क्रिसिल किसी कंपनी का, मान लीजिए कि मैं कंपनी एबीसी लिमिटेड है और क्रिसिल एबीसी लिमिटेड को रेट करने के लिए आया, तो एबीसी लिमिटेड कंपनी के डिवेंचर्स होंगे, उनके एफडीज़ होंगे, है ना, या फिर उनके शॉर्ट टर्म इंस्ट्रूमेंट्स होंगे, या बैंक की एफडीज़ को वो रेट कर रही है, क्रिसिल बैंक की एफडी को रेट कर रही है। तो मतलब क्रिसिल अपने यहाँ पे रिकॉर्ड तैयार करेगी कि अगर मैं किसी के डिवेंचर्स को, किसी के डेप्ट इंस्ट्रूमेंट को रेट करूँगी तो कैसे रेटिंग दूंगी, अगर मैं एफडीज़ को रेट करूँगी तो कैसे रेटिंग करूँगी, अगर मैं शॉर्ट टर्म इंस्ट्रूमेंट्स को रेट दूंगी तो शॉर्ट टर्म इंस्ट्रूमेंट्स को कैसे रेट करूंगी। ये क्रिसिल ने डिसाइड कर रखा है। तो जैसे उन्होंने क्या कह दिया कि अगर कोई इंस्ट्रूमेंट है, मान लीजिए डिवेंचर ही है, डेप्ट इंस्ट्रूमेंट है, डिवेंचर है और बहुत सेफ है, तो अगर एबीसी लिमिटेड का डिवेंचर है और बहुत सेफ है, हाईएस्ट सेफ्टी है, तो उसके लिए क्रिसिल ने क्या कह दिया, ट्रिपल ए। अब ट्रिपल ए का मतलब क्या हो गया, ट्रिपल ए का मतलब हो गया ये बहुत सेफ है, मतलब अगर आप यहाँ पे इसका एबीसी कंपनी के डिवेंचर लेंगे तो आप बहुत हाईएस्ट सेफ्टी आपको है, मतलब बिल्कुल सिक्योर है, है ना। अगर वहीं पे हाई सेफ्टी है, मतलब उससे थोड़ी कम है तो डबल ए हो जाएगा, है ना। एडिक्वेट सेफ्टी होगी डिवेंचर की तो ए हो जाएगा, मॉडरेट सेफ्टी होगी ट्रिपल बी हो गया, इनएडिक्वेट मतलब बहुत अच्छी सेफ्टी नहीं है तो डबल बी हो गया, हाई रिस्क है तो इस डिवेंचर पे हाई रिस्क है और रेटिंग मिली है बी, तो आप समझ जाइए कि बी का मतलब यहाँ पे रिस्क बहुत ज़्यादा है, इस एबीसी कंपनी के डिवेंचर लेने लायक नहीं क्योंकि इनको क्रिसिल ने बी रेटिंग कर दिया है। तो इस तरह से रेटिंग उन्होंने देते हैं, इसका मतलब आपको समझना पड़ेगा। इसी तरह शॉर्ट इंस्ट्रूमेंट को भी रेट करने का उनका अपना तरीका है। जैसे उन्होंने बोला पी वन, तो पी वन का मतलब क्या हो गया, ये शॉर्ट इंस्ट्रूमेंट जो है, शॉर्ट टर्म इंस्ट्रूमेंट बहुत सेफ है, स्ट्रॉन्ग सेफ्टी है, वेरी स्ट्रॉन्ग सेफ्टी है इसको। पी टू का मतलब स्ट्रॉन्ग सेफ्टी, पी वन का मतलब very strong safety, P three का मतलब एडिक्वेट सेफ्टी। तो इसका मतलब क्या हुआ, वो सभी को, सभी के लिए अलग अलग रेटिंग बना रखे हैं, सिंबल बना रखे हैं। अगर फिक्स डिपॉजिट है, एडिक्वेट बहुत ज़्यादा, बहुत हाईएस्ट सेफ्टी है, तो क्या करेंगे, एफ ट्रिपल ए, तो एफ से फिक्स डिपॉजिट, उससे कम है तो एफ डबल ए, उससे कम है तो F A, F B, F C, समझ में आ रहा है। तो ये उनका क्रिसिल का हो गया। इसी तरीके से अगर बात कर लीजिए आई सी आर ए का, तो आई सी आर ए क्या कहता है कि जितने भी मेरे लॉन्ग टर्म इंस्ट्रूमेंट्स होंगे वो उनको कैसे वो डिवाइड करता है, long term, medium term, short term, इसके बेसिस पे वो आपको रेटिंग करेगा। तो उन्होंने कहा अगर लॉन्ग टर्म है बहुत सेफ है तो एल ट्रिपल ए, उससे कम सेफ है तो L double A, L A मतलब एडिक्वेट है, एल डबल बी अगर मैंने बोला तो इसका मतलब इनएडिक्वेट है और बहुत रिस्की है, एल बी अगर मैंने बोल दिया तो ये कैसे लॉन्ग टर्म इंस्ट्रूमेंट्स में एल बी। इसी तरह अगर मीडियम वाले होंगे तो एम बी लिख देंगे, है ना। तो इनका अपना तरीका हो गया, किसका, आई सी आर ए का, इनका अपना कहने का तरीका हो गया। केयर का क्या है, केयर अपने हर रेटिंग के साथ केयर लिख देता है। जैसे बहुत सेफ है लॉन्ग टर्म इंस्ट्रूमेंट तो केयर क्या बोलेगा, केयर ट्रिपल ए, अगर कम है तो केयर डबल ए, अगर रिस्की है तो केयर बी। इस तरह से long term long term instruments को वो रेट करता है। तो आपके पास कुछ एग्जांपल्स होंगे ना तो आप उनको लिख सकेंगे। तो इस तरीके से रेटिंग एजेंसीज रेट करती हैं और इन जो रेट कर रही हैं उसको आपको इंटरप्रेट करना है और उसी हिसाब से आप इन्वेस्टमेंट डिसीजन लीजिए। आप समझ जाइए कि कंपनी का डिफ़ॉल्टिंग रिस्क क्या है। क्लियर है? सो आई होप आपको क्लियर हुआ होगा इंटरनल एक्सटर्नल क्या होता है, रेटिंग एजेंसीज कैसे होती हैं। So wish you all the best, thank you so much.